हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सभी? उम्मीद करती हूँ आप सभी भी बहुत अच्छे होंगे। दोस्तों, अगर आप प्रेग्नेंट हैं और आप NORMAL DELIVERY होना ही चाहती हैं, यानी आपको केवल और केवल NORMAL DELIVERY ही चाहिए, तो ऐसे कुछ काम हैं जो प्रेगनेंसी में बिल्कुल ही करना बंद कर दीजिए, वरना NORMAL DELIVERY नहीं होगी। NORMAL DELIVERY उन्हीं महिलाओं की होती है जिनका शरीर स्वस्थ होता है और जिनके बच्चे का सर नीचे की ओर आ जाता है हेड डाउन पोजीशन में, तभी NORMAL DELIVERY संभवतः हो पाती है। लेकिन कई बार ऐसा नहीं हो पाता है। अक्सर आप जब NORMAL DELIVERY के लिए पूरी तैयारी कर लेती हैं तो अचानक से पता चलता है कि सिजेरियन सेक्शन करना पड़ेगा। तो क्या मिस्टेक्स हो जाते हैं कि ऐसा होता है, NORMAL DELIVERY क्यों नहीं हो पाती है और साथ ही साथ क्यों आपको ऑपरेशन कराना पड़ जाता है। और ऐसे कुछ काम जो आप प्रेग्नेंट हैं तो ज़रूर करिए ताकि आपकी NORMAL DELIVERY आसानी से हो जाए और बच्चा भी स्वस्थ रहे। एक्चुअली में फ्रेंड्स होता ये है कि कई बार जब आप प्रेग्नेंट होती हैं तो आपकी फिजिकल एक्टिविटी काफ़ी इससे इम्पैक्ट करती है, प्रभावित होती है, क्योंकि बढ़ता हुआ गर्भाशय बहुत सारे काम को करने में काफ़ी ज़्यादा दिक्कत पैदा करता है। अब यहीं से आपके सबसे बड़ी मिस्टेक्स स्टार्ट होती है कि आप फिजिकल एक्टिविटी करना कम कर देती हैं। पहले जितनी एक्टिव थी क्या अभी आप उतनी एक्टिव हैं? आप खुद से वो क्वेश्चन करिए। अगर आप उतनी एक्टिव नहीं हैं तो आपको इस बात को सीरियसली लेना चाहिए। भले ही आप उतना काम ना करें लेकिन घर के काम ज़रूर करती रहें, क्योंकि फिजिकल एक्टिविटी से आपके बॉडी के मल्टीपल जॉइंट्स के मूवमेंट होते हैं। साथ ही साथ आपका यूट्रस का जो आपका मसल्स होता है वो फ्लेक्सिबल होता है, पेल्विक मसल्स काफ़ी मुलायम लचीले होते हैं ताकि वो जल्दी से आसानी से खुल सके NORMAL DELIVERY के वक्त। तो यदि आप घर के काम छोड़ देती हैं, बिल्कुल ही एक्टिव नहीं हैं, आप आराम करती रहती हैं, तो ये आपके लिए काफ़ी ज़्यादा परेशानी भरा हुआ समय ला सकता है Delivery के समय। और ऑलवेज़ ये ध्यान में रखिएगा कि NORMAL DELIVERY जो होती है वो काफ़ी अच्छी होती है, उसमें भले ही दर्द बहुत ज़्यादा होता है लेकिन वो काफ़ी कम टाइम के लिए होता है जब तक आपकी Delivery ना हो जाए। बट जो सिजेरियन सेक्शन होता है उसमें बॉडी को रिकवर होने में बहुत टाइम लगता है, ज़्यादा कट लगाए जाते हैं पेट के अंदर, टाका भरने में काफ़ी टाइम लगता है। उस दौरान आप अपने बच्चे की भी सेवा नहीं कर पाती हैं, बच्चे की केयर आसानी से नहीं कर पाती।
इसीलिए हैं।
दोस्तों अपने आप को एक्टिव रखिए, भले ही आप बहुत ज़्यादा हार्ड वर्क वाले काम नहीं कर पाती हैं, मत करिए, बट लाइट जो जितने भी घर के काम होते हैं, डस्टिंग हो गया, झाड़ू हो गया, पोछा हो गया, क्लीनिंग प्रोसेस हो गया, आप जितना कर पाती हैं उतना पूरे 9 महीने तक करती ही रहिएगा, तभी आप हेल्दी रहेंगी, आपका बच्चा भी हेल्दी रहेगा, क्योंकि वो भी एक्टिव रहता है। आपको पता है ना कि आपका बच्चा फिजिकली मेंटली आपसे ही कनेक्टेड है, तो आप एक्टिव होंगी, बच्चा भी एक्टिव होगा। और क्या आप चाहेंगे कि आपका बच्चा काफ़ी सुस्त पैदा हो, वो हंसे नहीं, वो बोले नहीं, वो एक्टिव नहीं रहे, वो अट्रैक्ट नहीं करे लोगों को, ऐसा आप चाहेंगे? नहीं चाहेंगे ना। आप हमेशा यही चाहेंगे कि बच्चा भी हंसता खेलता हो, अट्रैक्टिव हो, काफ़ी ज़्यादा लोगों को अट्रैक्ट करे, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें आपके गर्भ के अंदर से ही वो सीखता है, इसीलिए अपने आप को स्वस्थ रखने के लिए एक्टिव रहिए।
बहुत ज़्यादा काम छोड़कर बैठ जाएंगी तो आपका बच्चा भी आप जो आप चाहती हैं मन लाइक वैसा नहीं होगा, एक्टिव नहीं रहेगा, आपकी बॉडी भी ख़राब हो जाएगी, ऑपरेशन भी हो जाएगा, सब कुछ हो जाएगा। इसके अलावा जो दूसरा रीज़न होता है वो ये होता है बीपी का फ्लैक्चुएशन होना। अब ये क्यों होता है? ये स्ट्रेस की वजह से होता है। महिलाएं या तो बहुत ज़्यादा अपने बच्चे के बारे में सोचती हैं कि बच्चा क्या होगा, बेबी बॉय बेबी गर्ल, हम कैसे उसकी देखभाल करेंगे, ये सारी चीज़ों में बहुत उलझ सी जाती हैं। इससे आपका टेंशन बढ़ने लगता है। कई बार ऐसा होता है फ्रेंड्स कि आप कुछ दिन भर सोचे ही चले जा रहे हैं, एक ही चीज़ के लिए सोचे चले जा रहे हैं, किसी से कोई बात आपकी अनबन हो गई है, आपको मन को परेशान कर रही है, तो वो उस बात को लेकर आप बैठी हुई हैं, स्ट्रेस ले रही हैं, Delivery को लेकर स्ट्रेस ले रही हैं। ऐसे बातों में आपको नहीं उलझना चाहिए। इससे बीपी काफ़ी ज़्यादा फ्लैक्चुएट होता है, एक नॉर्मल बॉडी के ऊपर भी ये काफ़ी ज़्यादा इम्पैक्ट करता है, तो प्रेगनेंसी में तो करेगा ही, और ये आपके लिए अच्छा नहीं है, इसलिए टेंशन लेना बिल्कुल बंद कर दीजिए। इसके अलावा तीसरा काम ये है फ्रेंड्स कि हमें हमेशा प्रेगनेंसी के दौरान चटपटा खाने का मन करता है। उसका रीज़न ये होता है कि प्रेगनेंसी हार्मोन जब बढ़ जाते हैं ना, तो आपके स्वाद लेने की क्षमता कम हो जाती है, एक मेटेलिक टाइप का टेस्ट डेवलप हो जाता है आपके जबान पे। तो इसको आपको जो है समझना होगा। आप इसको क्यूरियोसिटी को कम करने के लिए ऐसा नहीं है कि चटपटा तीखा मसालेदार तेल वाला खाना खाते रहें, बाहर का खाना खाते रहें, उससे आपको न्यूट्रिशन नहीं मिलेगा। उसमें काफ़ी लो न्यूट्रिशन होता है, होता ही नहीं है। कई सारे ऐसे आइटम होते हैं खाने पीने के जो बाहर से आप खा रही हैं। बच्चे को पोषण चाहिए, पोषक तत्व की ज़रूरत होती है जिससे उसका बॉडी का हेल्थ बढ़ता है। आप चटपटा खा रही हैं, आपकी क्यूरियोसिटी कम हो रही है, लेकिन बच्चे को कोई फ़ायदा नहीं मिल रहा है, उसका वजन कम रह जाएगा, वो जितना वेट होना चाहिए उसका गेन उतना नहीं कर पाएगा। तो ये सब कुछ क्यों होगा? आपकी बुरी आदतों की वजह से।
इसीलिए दोस्तों
दोस्तों प्रेगनेंसी के दौरान हमेशा बैलेंस न्यूट्रिशन डाइट रखना ज़रूरी होता है, जिसमें सारे विटामिन्स आपको मिले, आपको कार्ब्स मिले सही मात्रा में। इसके अलावा फ्रेंड्स फाइबर भी होनी चाहिए और भी कई सारी चीज़ें होती हैं, कैल्शियम, प्रोटीन, इन सब चीज़ों की भरपूर आपके शरीर के अंदर मात्रा मौजूद होनी चाहिए आयरन की, ताकि बच्चा हेल्थ गेन कर सके, बच्चा हेल्दी हो, मोटा हो। ठीक है, बहुत बार ऐसा होता है कि बॉडी वेट जो होता है वही कम होता है, जिसकी वजह से बच्चा हेड डाउन ही नहीं कर पाता, ताकत नहीं होती उसको इतनी, उसके बाद आपका ऑपरेशन हो जाता है। तो ये क्यों होता है? आपकी गलती की वजह से। आप अगर अच्छे से खाना खाएंगी तो ऐसा हो ही नहीं सकता है कि बच्चे का वजन कम रह गया गर्भ के अंदर। तो ये सारी चीज़ें आप बैलेंस करके चलिए, बाहर का खाना खाना बंद करिए, क्योंकि एक तो ऐसे भी वो कंटामिनेटेड फूड होते हैं, काफ़ी ज़्यादा अनहाइजीनिक प्रोसेस से बनाए जाते हैं, उसमें कैसा पानी यूज़ किया जा रहा है, अच्छा है या नहीं, वो तेल जो यूज़ किया जा रहा है वो कितना ज़्यादा पुराना तेल है, कितनी ज़्यादा गंदगी से वो गुजर रहा है, जिस प्लेट में आप खाना खा रही हैं उसमें कितनी ज़्यादा हार्मफुल जर्म्स बैक्टीरिया है, उसको क्लीन किया गया है या ठीक से नहीं, ये काफ़ी ज़्यादा महत्वपूर्ण होता है प्रेगनेंसी के दौरान, क्योंकि प्रेग्नेंट महिला की इम्यूनिटी सिस्टम काफ़ी वीक होती है, बार बार बीमारियों की चपेट में आ जाती हैं। तो ऐसे आप बीमार होंगी, आपका गर्भ में बच्चा भी बीमार होगा। तो ये गलतियां आप बिल्कुल भी मत करिएगा। अब जो अगली गलती है वो ये है फ्रेंड्स, चाय और कॉफ़ी पीना बंद कर दीजिए, या फिर आप स्मोकिंग और ड्रिंकिंग करती हैं, अल्कोहल का कंजप्शन करती हैं, वो उसको भी बंद कर दीजिए। वो सभी चीज़ें आपके बच्चे के लिए हानिकारक होती हैं, उसको काफ़ी ज़्यादा गर्भ के अंदर सफोकेशन होता है, वो ठीक तरीके से सांस नहीं ले पाता है, उसका इन्वायरमेंट जो होता है एक टेम्परेचर वो ठीक से मेंटेन नहीं हो पाता है, जिसकी वजह से फ्रेंड्स कई बार मिसकैरेज का खतरा जो है वो भी बढ़ जाता है।
जिसकी वजह से।
लास्ट में ये कहना चाहूँगी फ्रेंड्स कि आपका वज़न अगर ज़्यादा है, अगर आप ओवरवेट थी तब आपने कंसीव किया है, तो आप एक्सरसाइज पे ध्यान दीजिए। वैसे भी एक्सरसाइज करना प्रेगनेंसी में अच्छा होता है, जैसे कि आपको टहलना चाहिए, सुबह शाम 40 मिनट अच्छे से वॉकिंग करिए ताकि मसल्स आपके फ्लेक्सिबल बने रहें, आपका पेल्विक मसल्स स्ट्रॉन्ग बन जाए और वहाँ के लिगामेंट्स भी जो हैं वो फ्लेक्सिबिलिटी में रहें, ताकि आपकी नॉर्मल डिलीवरी आसान हो जाए। इसीलिए वॉकिंग करना इंपॉर्टेंट है। अगर आपका वज़न ज़्यादा है तो उसको एक नियमित रूप से एक्सरसाइज करके आप मेंटेन करिए, जितना वज़न चाहिए उतना होना चाहिए। बहुत ज़्यादा भी मोटी हो जाएंगी, बहुत ज़्यादा हेल्थ बढ़ जाएगा तो भी आपकी डिलीवरी नॉर्मल नहीं हो पाती है, क्योंकि ऐसे कंडीशन में ताकत नहीं रहता है पुश करने के लिए, इतना महिला जल्दी से थक जाती है। और अगर बहुत आपका कम वजन है तो भी आप कमज़ोर रहेंगी। तो एक आइडल वेट मेंटेन करना इंपॉर्टेंट है। इसके लिए अपने डॉक्टर से बात करिए, क्योंकि हर अपॉइंटमेंट पे आपका वज़न इसीलिए चेक किया जाता है। आपने भी फील किया होगा जब आप डॉक्टर से जाती हैं मिलने तो आपका वज़न वेट चेक किया जाता है ना, वो इसीलिए चेक किया जाता है क्योंकि गर्भ में देखा जाता है बच्चे का वज़न किस तरह से बढ़ रहा है, आपका वज़न किस तरह से आप गेन कर रही हैं। ज़रूरी है कि 10 से 12 किलो वज़न आपका प्रेगनेंसी में बढ़ना चाहिए। बाकी तो इंटरनल स्कैन करके भी बच्चे का वज़न जो है वो समझ में आता है डॉक्टर को, बट आपका वज़न बहुत ज़्यादा बढ़ना या घटना नहीं चाहिए, वो भी सही नहीं होता है प्रेग्नेंट महिला के लिए अगर नॉर्मल डिलीवरी आप चाहती हैं। तो ये सारी चीज़ों को बैलेंस्ड में करके रखिए, अपनी डॉक्टर से बार बार इस विषय में बात करिए, वो आपको पूरी गाइड करेंगे। और साथ ही साथ अगर आपको कुछ समझ नहीं आ रहा है आप मुझको भी कांटेक्ट कर सकती हैं। आप मुझे पूजा घर संसार इंस्टाग्राम की आईडी पे फॉलो कर सकती हैं या फिर फ्रेंड्स फेसबुक पेज पे भी फॉलो कर सकती हैं। अभी तक आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो मेक श्योर कर लीजिएगा। ज़्यादा से ज़्यादा इस वीडियो को शेयर और लाइक करना भी ना भूलें। तो मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में जल्द ही एक नई टॉपिक के साथ। आप अपना पूरा ध्यान रखिए। टेक केयर दोस्तों, thanks for watching.